जल्दी जल्द आ रहा है सम्तेट नोटिफिकेशन निकल चुका है 2023 का, यह special test है, 6 schedule के लिए, पहला बार के लिए होने जा रहे, so यह बहुत ही बड़ी ख़बर है, आप सभी लोगों के लिए, देखते जाए मेरा वीदियो, आप लोगों को सब information, इस में से मिल जाएगा, मेरा जो बोलने का है, यह English में होगा, Hindi plus English में होगा, आप लोग डेखते हैं, जाएए मेरा वीदियो, तो यह है, Assumtate Notification 2023, आउट हो चुका है, यह Special 6 schedule Assumtate है, इसको आप लोग apply किजिए, तो यह Department of Elementary Education, Assum release कर चुका है advertisement for Special 6 schedule Tet 2023, और यह LP और UP लेबल के लिए होगा, और यह Notification काप निकाल चुका है 28 February 2030 को 28 February 2023, 28 February आज कितना हुआ, आज हो गया March का 20 तरिक और इसका last date होगा 25 तरिक को, जो लोग सोच रहे हैं कि मतलब apply करेंगे, करेंगे, लेकिन अभी तक नहीं कियें, अब लोग जल्दी ही computer cafe में जाके कर लिजिए, क्योंकि आपके पास सिर्थ पाच दिन बाकी है, तो लास में क्या होता है, अंतिम दिन तक आप यादी रुकेंगे, मतलब करेंगे, बोलके क्या होता है, कभी अगर नेत नहीं रहेंगे, कभी यह होगा, वो होगा, इसलिए आप जो यह golden chance है, यह आप गवा लेंगे, इसलिए आप जल्द जाके apply कर लिजिए, तो यह क्या परिक्सा है, क्या तेथ है, इसका परिक्सा का नाम है special six schedule set, तो इसका job category क्या होगा, यह state level एक नौक्री है, यह तेथ नौक्री होगा, तेथ आप लोग शिक् तो इसका mode apply करने का तरीका क्या है, online होगा, इसका offline नहीं है, आप लोगों को online करने होगा, तो यह registration सुरू काप हुआ, सुरू हत काप से हुआ, यह 25 March को हुआ, 12 February को notification निकला, फिर 5 March से आप registration हो गया, तो 5 March से लेके 25 March तक है registration, आज होगा, 20 March आपका हाथ में है, सिर्फ 5 दिन, आप जल्द ही जाके registration किजिए, apply किजिए, और इसका eligibility क्या है, कितना तक पराई करने से, कितना qualification आपका पास होने से, आप apply कर सकते है, graduation, अगर कोई BA कर मेंते हैं, कोई BAC है, कोई BCOM है, कोई BA, BBA है उन लोग ये नोकरी को apply कर सकते हैं, लेकिन high secondary भी apply कर सकते हैं, लेकिन इसका कुछ condition है, आप लोग वीडियो देखते चाहिए, आप थोड़ा देर में पता चल जाएगा कि high secondary होने से भी apply कर सकते हैं, तो job selection process किया है, ये merit basis में होगा, जैसे कि आप इस general category के लोग 90, 150 में से 90 मतलब कि 7, 30 मिलने से आप qualify marks हसिल कर पाओगे, और ST, SC के लिए कितना चाहिए, 55%, मतलब कि 5% आपका concession है, ये आप बाद में पता चल जाएगा, लेकिन आप तक ये जान लिजिए, merit basis में नोकरी होगा, कि मतलब आप pass कर गये, नोकरी क्यों नहीं मिला, क्योंकि ये merit basis होगा, आप pass करने से नोकरी में नहीं भी मिल सकता, इसलिए आच्छा से आच्छा आप marks लाने के लिए कोशिज किजिए, तभी ये नोकरी आप मिल पाओगे, job location, अगर आप pass कर गये, merit basis में नाम आ गया, लेकिन नोकरी कहा होगा, आपका posting कहा होगा, ये जान लिजिए, ये बाक्स सिदियोल का जो दिस्ट्रिक से इन में से कई एक में आपका नोकरी हो जाएगा, अगर आपका merit basis में नाम आएगा, तो फिर official website भी है, यहापे मेरा screen पर site आप लोग को दिखाए दे रहा है, तो ये website में आप जाएए, और आप बहुत सारा information ये तेत के बारे में आप हसिल कर सकते है, तो ये website है www.ss-server-sexy-arvision.assam.gov.in, और दुसरा website है www.ctce.net, आप मोबाइल में, गूगल में ताइप किजिए, फिर बहुत सारा information आपको मिल जाएगे, तो ये देखिए, इसमें Assam Ted 2013, Important Deaths, इसलिए मैंने लिखा है, Forget Me Not, मुझे भूल में बहुत सारा information आपको मिल ज मात जाना, क्यों भूल मात जाना, क्योंकि ये बहुत जरूरी जानकारिया है आप लोगों के लिए, तो ये notification card निकला, 28 February 2013 को, online registration, काप से शुरू हुआ, 5 March से शुरू हुआ, 2013, ये test delete हो गया है, आप लोग समझ लिजे, ये 2013, last day apply करने काव है, 25 March 2013 को है, last day, 5 दिन बाकी है दोस्तों सिर्फ, admit card मिलेगा, admit card मिलने वाला है, 25 April 2013 को, मतलब कि जब आप रोंगाली भी हूँ मनाएंगे, जब आप रोंगाली भाईशा को मनाएंगे, तब मिल जाएगा आपका admit card, उसके बाद परिक्षा काव होगा, परिक्षा का तरीख क्या है, परिक्षा का तरीख है 30 April 2023, 30 April 2023 है अपका परिक्षा का तरीख है, examination date है, तो यह बहुत ही important है, इसको आप लोग screenshot करके राख दीजिए, चलिए दूसरा slide में जाते हैं, यह असामते 2030, illisibility क्या है, आपको क्या चाहिए इस नौकरी के लिए, और apply करने के लिए आपको पास क्या qualification होना जरूरी है, तो LP के लिए, lower primary के लिए आप HS, मैंने बोला था, HS होने से भी apply कर सकते हैं, लेकिन higher secondary कम से कम 50%, 50% होना जरूरी है higher secondary में, उसके साथ-साथ 2 साल का deal है, 2 साल का deal है भी जरूरी है, और आप 21 वर्स से ज्यादा या फिर 21 वर्स होना परेगा, इससे निचे होने से आप apply नहीं कर पाओगे, और B.A. B.C. graduation with 50% और B.A. D.L.E. होना भी जरूरी है, तो निचे देखिए ये है upper primary के, अपर primary के लिए क्या चाहिए, इसका भी graduation, चाहिए होगा या फिर post-gradation MA, M.A.C. M.C. or M.C. or others MBA, ये सब भी चलेगा, लिकिन 50% चाहिए, 50% पर्चास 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 पर्सेट पर्सेट चाहिए, इसके साथ B.A. D.L.E. लग जरूरी है, और निचे देखिए B.A. B.C. फिर इसके साथ 1 साल का B.A. जो लो कर लिया है, पहले, जब दो साल का नहीं था, तब एक साल का था, वो भी अप्लाइ कर सकते हैं, तो देखिए, आसम थे 2023 एप्लिकेशन फिस, कितना रूपिया देना होगा, अप्लाइ करते हैं, वाक्त, ये देखिए, पेपर है, दो पेपर, पेपर वन, पेपर दू, केटेगोरी है जेनरेल, OVC, ST, वागेर, वागेर, ये जेनरेल के लिए 325 रूपिया चाहिए, और SC, ST के लिए 300 रूपिया पार पेपर, अगर फास्ट पेपर आपको एप्लाइ करना चाहते हैं, तो उसके लिए 325, जेनरेल, SC, ST, OVC के लिए 300 रूपिया, और पेपर तू भी अगर कोई कोई पेपर 2 के लिए सिर्फ एकी पेपर के लिए अपलाइ करना चाहते हैं, तब बराबर है, मतलब के 325, STS के लिए 300 रूपिया, लिकां दोनों पेपर में अगर करना चाहते हैं, तो तुरह ज्यादा जाएगा, 600 रूपिया, और इसके साथ साथ केफे का जो सार्च है, व apply करना चाहते है तो जल से जल आप जाए रेजिस्टेशन कीजिए इसके बार में देखिए आसम तेट एग्जाम पेटर्न डौहाजाद टेस और लोर प्राइमारी लपी के लिए subject क्या होगा questions कितना होगा marks कितना होगा यह देखिए subject category क्या होगा कितना subject का topic का आप देखना जरूरी है LP के लिए child development and pedagogy compulsory paper होगा 30 mark 30 question रहेगा 30 marks रहेगा और निचे देखिए language 1 होगा language 2 compulsory होगा language 1 होगा mathematics होगा environmental science इसका total कितना होगा 150 होगा आपका प्रासना होगा 150 और इसका number भी होगा 150 मतलब कि एक प्रासना में एक number ही रहेगा time duration प्राइक्षा का समय कितना होगा 2 घंता 30 मिनित मतलब कि धाई घंता आपका पास है एक paper sum up करने के लिए और देखिए अगे असंते एक्जाम पेटर्न 2023 यह यूप आपर प्राइमारी के लिए यह भी बराबर ही है लेकिन एक थोरा सा यह पर changes है style development तो है language 1 है language 2 बराबर है paper 1 का जैसे है लेकिन इसमें क्या है math science और social science होगा paper 2 में तो लेकिन इसका भी number of questions वही है 150 इसका भी number वही है 150 सिर्फ या पे maths का question होगा science का होगा और social science का होगा तो इसका भी time duration परिक्सा का बराबर है धाई घंता में आपको sum up करना है paper 2 का भी और यह देखिए question pattern कैसा होगा आपका प्राशना total number of questions होगा 150 एक प्राशना का number होगा एक और देखिए paper 1 का 1 hour 50 minutes रहेगा paper 2 का भी 1 hour 50 minutes ही रहेगा तो जो लोग धरा आखों से अच्छी दरा से देख नहीं पाते उनलों के लिए एक घंता में 20 minutes जादा होगा एक घंता में 20 minutes जादा दिया जाएगा लेकिन इसमें एक बहुत बर्या ख़बर है कोई negative marking नहीं है minus mark नहीं होगा इसमें आप लोग का कोई खता नहीं जाएगा जेतना मिला हो इतना ही रहेगा तो qualifying marks होगा general के लिए 90 मतलब 150 में से 90 आपको लाना होगा ये होगा 70 प्रतिशत minimum marks आपको इतना लाना होगा percentage minimum इतना आपको लाना परेगा जो लोग general का है और SCST के लिए past person जो है ये concession है मतलब कि 55 प्रतिशत मिलने से भी आप qualifying हो जाएगा लेकिन married base है married base है इसलिए आप 55% मिल गया 83 मिल गया नोकरी मिल जाएगा ऐसा नहीं हो सकता है क्योंकि ये married base में आपका selection होगा मतलब कि minimum उन लोग का कितना लेगा इन में से जो last में है वो कितना मिला होगा इस हिसाब से आपका merit निकाल आएगा तो merit में जिसका नाम आएगा उसका नोकरी हो जाएगा तो आगे देखिए ये असांते 2000 test steps to apply online क्या करने से आप online कर सकते तो candidates के लिए नीचे दिया गया है steps number one है आप login किजिए ssa.asam.gov.in में जाए गूगल में जाके ये टाइप किजिए ओफिशल वेबसाट जो है उसके बाद दो numbers step है आसंते एड़र्टेजमेंन का जो पीडिया भी ये डाउनलोड करके पर लिजी आची तरह से step 3 होगा आपका आसंते एप्लिकेशन फॉर्म लिंक दिया जाएगा वो लिंक बें जाके फॉर्म निकाल आएगा इसका साथ साथ आप रिजिस्ट्रेशन पर कर लिजीए इसका जो आपना थिकाना है आपका नाम वागेरा क्वालिविक्शन जितना भी क्वालिविक्शन का जो डॉकुमेंट्स वगेरा है सब आप अपलोड करके कर लिजीए इसका फी आपको देना होगा मैंने जो बोला जो फीस बोला वो देना होगा और करने का पर जो आप मिलता है प्रिंता हो वो लेके आप घर जाएए अच् प्रिंडिया तो इसका एक जो कॉट है इसका साचत मैं आज का वीडियो में समप करना साथ हो क्या लिखा देखिए द्रीम्स इस नॉट यू सी इन स्लीप द्रीम अलब्स जो सपनों आप देखते हैं सोते वक्ट वो सपना सपना नहीं है तो सपना कैसा देखना चाहिए जाचा की जो आपको सोंे नहीं देते मुझे आद हेम भीशार के बनना था लेकिन वो दिमाग में होना चाहिए कि मुझे नंदा परेगा तब ही आपको ज़दा सोने नहीं देगा, आप तो कोई-कोई तो आत गंता सोते हैं, दस गंता सोते हैं, बारा गंता सोते हैं, दिन में भी सोते हैं, लेकिन इसका सचर में आप क्या हो गया है, बहुत ही लेजी आदमी हो गया है, तो यह बोल रहे हैं कि आप फ़रा कम कर ज्यादा आप मेहनाद किजिए तब आपका सफलता जरूर होगा यह है आम लोग जो श्वारगिया अपीजी अब्दुरकलाम सहाब ने बोले थे तक सिर्फ को देते होगा 하ोग उपर्णाव किजिए यह थाय इसलिए आप सब्सक्राइब केंको लिए जैय करें किसे थे अब संसेष में में बढ़नाखने दो में बाल ते आम इसलेड के लिएया आप सुआबकर किजिए मेरा वीडियो को thank you for watching guys